तो बड़े लेवल में काम करने के लिए ये डो मिकसर बहुत बहतरी रिंग काम करती है क्योंकि आटा गुठने के बाद ही तो पानी पूरी तियार होंगे इस दो निडर में आटा डालने के बाद मसीन ओन कर दीजिए और साथ ही में पानी भी डालते जाएए यहाँ आप तरीके से गूत जाए अब इसमें फिर से पानी डाल दीजिए वैसे आप देख सकते हैं कि लगभग लगभग आटा गूत चुका है इसके साथ ही में ओयल भी अडिकर दीजिए इससे पानी पूरी का स्वाध और भैतरी न हो जाएगा ओयल डालने के बाद लॉक कर दीजिए अभी आपको सिर्फ पांच मिनट का वेट करना है क्योंकि पांच किलोगराम आटा गूतने में सिर्फ पांच मिनट का समय लगेगा company में आपको और भी model की machines मिल जाएंगी यदि आप चाहें तो 5 kg capacity से लेके 50 kg capacity तक ले सकते हैं 5 kg आटा गुथने में आपको कम से कम 15 से 20 मिनट समय लग जाएगा लेकिन वहीं पर यह machine बिना किसी महनत के सिर्फ 5 मिनट में गूत कर ready कर देगी इसमें आप देख सकते हैं 0.5 HP का motor लगा हुआ है जिससे कि यह mixer चल रहा है और इसकी पूरी body stainless steel 304 से design की गई है जिससे कि junk वगरा लगने की in future कभी कोई दिक्कत नहीं आएगी वैसे आप देख सकते हैं कि गूता हुआ आटा एकदम से ready हो गया है बताई इसकी quality कैसी है अच्छे से गूता है की नहीं गूता है आटा गूतने का काम तो यह machine easy कर रही है लेकिन main मेहनत तो पानी पूरी बनाने में लगती है बताई यह लगती है की नहीं तो इसी मेहनत भरे काम को easy करने के लिए हम यह compact size की पानी पूरी making machine लेकर आए है इसे चमुंडे engineering के दोरा बनाये गया है इसका model आप देख सकते हैं अभी तक हमने आपको जितनी भी machines दिखाई है उन सभी से इसका model अलग है इसमें आपको करना ही क्या है बस यहाँ गूथा हुवा आटा डालने के बाद नीचे से machine on कर दीजे अभी आप चाहें तो कुरसी लगा कर bed भी सकते हैं और यहाँ देखिये पानी पूरी की cutting होना start हो गया है ओपर side दो roller लगे हुए हैं यह सबसे पहले गूथे हुए आटा का बेलन करते हैं इसमें आप चाहें तो thickness भी adjust कर सकते हैं कि आप कितने thickness में पानी पूरी बनाना चाहते हैं यदि आप मोटी पानी पूरी बनाना चाहते हैं तो मोटी बना सकते हैं यदि आप पतली पानी पूरी बनाना चाहते हैं, तो वो भी सेट करके बना सकते हैं, बेलन होने के बाद नीचे साइट कटिंग डाई लगी होई है, आपको साइट दिखने रही होगी, ये डाई लगातार पानी पूरी की कटिंग कर रही है, और यहाँ उपर साइट से आप देख सकते हैं कि पानी पूरी कटिंग होने के बाद एक कनवेर बिल्ट में आ जाती है, इसका आप साइज देखिए, जितनी भी पानी पूरी त्यार हो रही है, सभी का साइज एकदम बराबर है, ऐसा बिलकुल नहीं है कि कोई पानी पूरी छोटी है तो कोई पानी पूरी यहाँ आप देख सकते हैं, तो इस चीज का टेंसन बिलकुल नहीं लीजिएगा, कि आपका थोड़ा भी material वेस्ट होगा, मशीन फुली आटोमेटिक वर्ग कर रही है, इसमें एक HP का मोटर लगा हुआ है, और इसे चलाने के लिए ज़्यादा इलेक्रिस्टी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप सिंगल फेस कनेक्शन में ही मशीन चला सकते हैं, इसका सबसे बड़ा फायदा यह है, कि यदि आप क इंच, विट्थ 20 इंच, और यदि हाइड देखा जाए, तो सिर्फ 30 इंच है, तो आपके घर में भी असानी से आ जाएगी, वेट भी सिर्फ 110 किलोग्राम है, तो दो से तीन लोग मिलकर इसली उठागर कहीं भी रख सकते हैं, यदि इसके प्रोड़क्शन कैपसिटी की ब आपको सुनने में यही आएगा कि पूरा दिन का समय लगता है, और साथ ही में पूरे फैमली मिंबर्स मिलकर बनाते हैं, तब जाकर 1000 पानी पूरी त्यार होती है, वहीं पर यदि इस मशिन की बात की जाए, यह मशिन एक घंटे में 5000 पानी पूरी त्यार कर देगी, तो आपके डिस्टिक में जितने भी पानी पूरी वाले हैं, उन्हें आप सेल कर सकते हैं, अब ये आप के उपर डिपन करता है, कि आप कितने बड़े लेवल में वर करना चाहते हैं, ये जो पानी पूरी त्यार हो रही है, आप इसकी quality देख सकते हैं, जिस तरह हातों से बनात बस यहां कडाही में डाल दीजिए और छन्ने के माध्यम से चलाते जाईए वैसे आप चलाने का तरीका देख सकते हैं किस तरह से फ्राई हो रहा है छन्ना चलाते जाईए पानी पूरी अपने आप फूलने श्राट हो जाएंगी गैस का फ्लेम बहुत हाई नर रखें बलकि म पानी पूरी त्यार होई है एक भी पानी पूरी ऐसी नहीं है जो कि फूली हुई ना हो 100% में ना कहों कि 1-2% पानी पूरी ना फूले बाकि सभी पानी पूरी फूली हुई त्यार होई है अब इसे फिर से डाल रहे हैं वैसे आप देख सकते हैं कि फ्राई करने में बहुत समय नहीं लगता है एक बैच में लगबग 30 से 40 सेकंड के समय लगता है सिर्फ 30 से 40 सेकंड मेन महनत तो बेलन करके उसकी छोटी छोटी पीस कटिंग करने में आती है तो अब आपको उसके लिए भी महनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि हम जो पानी पूरी उसका यूज करके आप कुछ ही घंटों में हजारों पानी पूरी त्यार कर पाएंगे उसके बाद बात आती है फ्राई करने की तो फ्राई करने में ज़्यादा महनत करने की ज़रूरत नहीं होती है बस आप कड़ाई में डाल कर चलाते जाएए पानी पूरी फ्राई होती एक दिन मैं कमेंट रिड कर रहा था, तो आपने कमेंट किया था कि sir, हमने बहुत ड्राइ किया, लेकिन पानी पूरी फूल नेरी है, इसका तो एक रीजन हो सकता है कि साथ आपसे पानी पूरी बनाते ना आ रही हो, या फिर ये हो सकता है कि आपने आठ अच्छी तरीके से गोथा ना हो यदि आप रेस्पी जानना चाते हैं तो नीचे कंपनी के नंबर दिया गया है आप मशीन के साथ-साथ बहतरीन क्वाल्टी में पानी पूरी बनाने की सीक्रेट रेस्पी भी पूँच सकते हैं अधिक समय तक फ्राई करेंगे तो एकदम क्रिस्पी पानी पूरी तयार होगी आप इसकी क्वाल्टी बताइए एकदम क्रिस्पी पानी पूरी तयार हुई है की नहीं यहां देखिए बिल्कुल क्रिस्पी पानी पूरी त्यार हो रही है एकदम कुरकुरी मशीन आपरेट करने के लिए आपको वरकर रखने की जरूरत नहीं पड़ेगी आप चाहें तो अकेले ही मशीन आपरेट कर सकते हैं कंपनी में बहुत सारी मशीन से वाई लेवल हैं यदि आप चाहें तो पूरी थेपला मोमोस पूरी पापड के साथ बहुत सारी चीज़े बनाने की मशीन ले सकते हैं या फिर फूल आटोमेटिक मशीन सो, डेरी मशीन सो, एगरी कल्चर मशीन हो, हर तरे के छोटी बड़ी मशीन से वाई लेवल है तो इसक्रीन में दिख रहे हैं लोगों पे क्लिक करके चैनल को अभी सब्स्राइब कर लीजिए बात में नहीं करना है, अभी करना है क्योंकि ये सबी मशीन्स आपके फूड विजनस में दस गुना ग्रोथ दे सकती है तो एक बार जाईए और विजिट करिए ये मसोचे की वीडियो खत्म हो गई है अभी मिलता हो इसक्रीन में दिख रहे इस नई और सांदार बरफी मेकिंग मशीन वीडियो में